अच्छा दोस्तों, पिछले लेसन के अंदर हम लोगों ने बात की थी Typography के हवाले से और हम लोगों ने देखा था कि Typography क्या होती है और graphic design के अंदर इसकी क्या इम्पोर्टेंस है। अब हम बात करेंगे Typography के अंदर different categories of type faces की, यानी कि Serif and San Serif fonts। इसके अलावा हम डिस्कस करेंगे टाइप फेस और फॉन्ट के अंदर क्या डिफरेंस है इस चीज़ को, और हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि अपने रेलेवेंट टॉपिक के लिए हमें बेहतरीन फॉन्ट किस तरह से सिलेक्ट करना चाहिए। दोस्तों, हम लोग डेली लाइफ के अंदर बहुत ज़्यादा फॉन्ट्स और बहुत ज़्यादा टाइप फेसेस रोज़ाना देखते हैं। आप लोग जब न्यूज़पेपर उठाते हैं या टेलीविज़न देखते हैं, बाहर सड़क पे निकल जाएं तो होर्डिंग्स के ऊपर फॉन्ट है, आप वेबसाइट कोई देख रहे हों तो उसके अंदर भी टाइप फेसेस में टेक्स्ट है, और इसी तरह से अगर आप अपने स्मार्टफोन्स को यूज़ कर रहे हों तो भी आप बेसिकली टेक्स्ट जो है वो टाइप फेसेस या फॉन्ट्स की सूरत में ही देख रहे होते हैं। अब यहाँ पे ये जानना ज़रूरी है कि टाइप फेस और फॉन्ट में क्या फ़र्क है। दोस्तों, ये जो टाइप फेस और फॉन्ट वाली कहानी है ये कुछ यूँ है कि आम तौर पे इन दोनों टर्मिनोलॉजीज़ को बहुत ज़्यादा कंफ्यूज किया जाता है। वैसे तो कहने को ये दोनों एक ही चीज़ हैं, लेकिन इनमें थोड़ा सा फ़र्क ज़रूर है। तो आए जानने की कोशिश करते हैं कि टाइप फेस और फॉन्ट के अंदर क्या डिफरेंस है बेसिकली। दोस्तों, टाइप फेस और फॉन्ट के हवाले से अगर बात की जाए तो टाइप फेस एक फैमिली है और फॉन्ट उसका फैमिली मेंबर है। इस चीज़ को बहुत आसानी के साथ आपको समझाने के लिए मैं आपकी मुलाकात करवा रहा हूँ हेल्वेटिका फैमिली से। जी हाँ, अभी हम मिलने लगे हैं हेल्वेटिका फैमिली से। दोस्तों, हेल्वेटिका फैमिली के अंदर हमारे पास चार फैमिली मेंबर्स हैं। सबसे पहला जो फैमिली मेंबर है ये हैं मिसेस हेल्वेटिका रेगुलर। इनके बाद हमारे पास आते हैं मिस्टर हेल्वेटिका बोल्ड, और इसी तरह से हमारे पास इनके दो बेबीज़ भी हैं। जी हाँ, नंबर वन हमारे पास आते हैं हेल्वेटिका लाइट और इसके बाद हमारे पास आते हैं हेल्वेटिका ऑब्लिक। तो दोस्तों, ये जो चारों कैरेक्टर्स हैं ये आपस में मिलके हेल्वेटिका फैमिली को फॉर्म करते हैं, यानी इनसे जुड़ के हेल्वेटिका फैमिली बनती है। अच्छा, अब इसी तरह से अगर देखा जाए।
तो हेल्वेटिका जो है ये एक टाइप फेस है, जबकि अगर हम बात करें 20 या 24 या 12 साइज़ के हेल्वेटिका बोल्ड की, तो वो एक फॉन्ट कहलाएगा। तो उम्मीद करता हूँ अब आप लोगों को फ़र्क समझ में आ गया होगा कि टाइप फेस और फॉन्ट में क्या डिफरेंस है। Typeface is the family and font is its family member. अच्छा, अब हम बात करते हैं जनाबी अली Serif and San Serif fonts के हवाले से। दोस्तों, Typography के अंदर जब हम टाइप फेसेस या फॉन्ट्स की बात करते हैं तो इन टाइप फेसेस को बेसिकली दो मेन कैटेगरीज के अंदर डिवाइड किया गया है। सबसे पहले हमारे पास हैं Serif fonts और उसके बाद हमारे पास आते हैं San Serif fonts. तो देखते हैं कि ये Serif और San Serif fonts हैं क्या। दोस्तों, Serif जो वर्ड है ये एक डच लैंग्वेज का वर्ड है और इसका मतलब है लाइन। इसके अलावा जो सैन वर्ड है ये फ्रेंच लैंग्वेज का वर्ड है और इसका मतलब है विदाउट। तो इससे हमें ये समझ में आई कि Serif का मतलब है लाइन के साथ और San Serif का मतलब है लाइन के बगैर। दोस्तों, देखते हैं कुछ फॉन्ट्स को जो कि Serif और San Serif category से ताल्लुक़ रखते हैं। तो पहले Serif category से ताल्लुक़ रखने वाले टाइम्स न्यू रोमन को देखते हैं। दोस्तों, टाइम्स न्यू रोमन जो है ये Serif category से ताल्लुक़ रखने वाला एक बहुत ही मशहूर ज़माना फॉन्ट है। अगर आप गौर करें तो इसके एजेस के ऊपर आपको छोटी छोटी एक्स्ट्रा लाइंस नज़र आएंगी। इन्हीं लाइंस की वजह से इसको Serif category के अंदर शुमार किया जाता है। इसके अलावा अगर आप ट्रोजन फॉन्ट को देख लें या कूपर ब्लैक को देखें तो इन फॉन्ट्स को देख के भी आपको अंदाज़ा होगा कि इन तमाम फॉन्ट्स के एजेस के ऊपर आपको बारीक सी एक्स्ट्रा लाइंस नज़र आएंगी, जिनको हम बेसिकली Serif कहते हैं और इन्हीं लाइंस की वजह से इन फॉन्ट्स को Serif fonts कहा जाता है। अच्छा, अब देखते हैं कुछ San Serif fonts को। तो दोस्तों, San Serif fonts में हमारे पास एक फॉन्ट बहुत ही मशहूर है, आप सब लोगों ने कभी ना कभी उसको ज़रूर इस्तेमाल किया होगा, वो है एरियल फॉन्ट। जी हाँ, अगर आप एरियल फॉन्ट को बगौर देखें तो आपको बड़े आसानी से पता चल जाएगा कि इसके जो एजेस हैं वो बिल्कुल स्मूथ हैं और उनके ऊपर आपको कोई एक्स्ट्रा लाइंस नज़र नहीं आएंगी। इसी वजह से एरियल फॉन्ट को San Serif कहा जाता है। इसके अलावा कुछ और एग्जांपल्स देखते हैं San Serif fonts की। हेल्वेटिका फॉन्ट आप इस वक्त देख सकते हैं अपने सामने स्क्रीन पे, ये भी एक बहुत मशहूर San Serif font है। इसी तरह से वर्डाना आप देख सकते हैं, ये भी एक San Serif fonts हैं। ये तमाम फॉन्ट्स जो हैं ये इनके एजेस बिल्कुल स्मूथ हैं और इनके ऊपर आपको कोई एक्स्ट्रा लाइंस वगैरह नज़र नहीं आती।
दोस्तों, थोड़ी सी मैं आपसे यहाँ पे बात करना चाहूँगा। अभी मैंने जिक्र किया है आप लोगों से हेल्वेटिका फ़ॉन्ट के बारे में। ये बहुत ही मशहूर फ़ॉन्ट है और बहुत ही ज़्यादा पसंद किए जाने वाला फ़ॉन्ट है। हेल्वेटिका को ग्राफिक डिज़ाइनर्स का फेवरेट फ़ॉन्ट कहा जाता है। इसकी वजह क्या है दोस्तों? इसकी वजह यह है कि अगर आप गौर करें हेल्वेटिका के ऊपर तो ये आपको पता चलेगा कि ये बहुत ही नीट, क्लीन और स्मूथ फ़ॉन्ट है। इसकी रीडेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। दोस्तों, जब हम अपने डिज़ाइन के लिए किसी फ़ॉन्ट को सिलेक्ट करते हैं, टाइपफेस को सिलेक्ट करते हैं, तो हमने जो सबसे ज़्यादा ख्याल रखना होता है वो रखना होता है रीडेबिलिटी का। जी हाँ, फ़ॉन्ट अगर पढ़ा ना जाए तो उसका मकसद बिल्कुल फौत हो जाता है। लिहाजा हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि हम वो टाइप फेस यूज़ करें अपने डिज़ाइंस में जो कि ईज़िली रीडेबल हो और उसको आसानी से देखा और समझा जा सके। अच्छा, यहाँ पे क्योंकि अब हम बात करने लगे हैं इस हवाले से कि हमें अपने डिज़ाइंस के लिए टाइप फेसेस को सूटेबल तरीके से किस तरह से सेलेक्ट करना होता है, तो इस हवाले से यहाँ पे एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है और वो ये है कि दोस्तों, जिस तरह हम लोगों की एक पर्सनालिटी होती है, आप सबकी एक पर्सनालिटी है, मेरी एक पर्सनालिटी है, इसी तरह से हर टाइप फेस की भी अपनी एक ख़ास पर्सनालिटी होती है, एक अपना करेक्टर होता है। हमें करना सिर्फ ये होता है कि जब हम डिज़ाइंस बना रहे हों, हमें अपने डिज़ाइंस के लिए हमारे टॉपिक से रेलेवेंट पर्सनालिटी का फ़ॉन्ट चूज़ करना होता है। अगर हम इतना सा काम कर लें तो हम बहुत अच्छी Typography क्रिएट कर सकते हैं। इसके कुछ एग्जांपल्स देता हूं मैं आप लोगों को। दोस्तों, फ़र्ज़ करें कि आपको कोई क्लाइंट अपने ब्यूटी सैलून के हवाले से कोई भी पोस्टर या कोई भी दूसरा एडवर्टाइजिंग मटेरियल क्रिएट करने को कहता है, आप किस तरह का फ़ॉन्ट यूज़ करेंगे? दोस्तों, आपकी प्रेफरेंस ये होगी इस सिचुएशन में कि आप एक ऐसा फ़ॉन्ट यूज़ करें जो देखने में ग्लैमरस हो, स्लीक हो और स्टाइलिश हो। इसी तरह से आप ब्यूटी सैलून का जो टॉपिक है उसके साथ इंसाफ कर पाएंगे। अच्छा, इसके बरक्स एक और मिसाल देखते हैं। फ़र्ज़ कर लीजिए कि आपको किसी कंस्ट्रक्शन कंपनी का क्लाइंट अपना कोई डिज़ाइन बनाने को देता है। क्या अब भी आप कोई स्लीक स्मार्ट सा फ़ॉन्ट यूज़ करेंगे? बिल्कुल नहीं। अब आप जो फ़ॉन्ट यूज़ करेंगे वो थोड़ा सा हैवी होगा, थोड़ा सा थिक होगा और बोल्ड होगा, क्योंकि बोल्ड और हैवी फ़ॉन्ट ही कंस्ट्रक्शन कंपनी को एक्सप्रेस कर पाएगा विजुअली। इसी तरह से दोस्तों, अगर आप किसी फेस्टिवल या किसी इवेंट के हवाले से कोई डिज़ाइन बना रहे हैं तो आप जो फ़ॉन्ट यूज़ करेंगे वो थोड़ा सा डेकोरेटिव होना चाहिए। वो कुछ इस किस्म का होना चाहिए कि वो आपके डिज़ाइन को थोड़ा सा डेकोरेटिव फील जो है वो उसके अंदर ऐड कर सके।
इसी तरह से अगर हम बात करें टेक्नोलॉजी से रेलेवेंट क्लाइंट्स की, तो जब आप टेक्नोलॉजी के ऊपर काम कर रहे होंगे तो आपको बहुत ही सिंपल और मॉडर्न किस्म के, कंटेम्प्रेरी किस्म के फॉन्ट्स यूज़ करने होंगे जो कि बहुत ही आसानी से टेक्नोलॉजी को शो कर सकें। तो दोस्तों, इस तरह हमें पता चला कि हम अपने डिज़ाइंस के लिए उस पर्सनालिटी और उस करेक्टर का फ़ॉन्ट यूज़ करते हैं, टाइपफेस यूज़ करते हैं जो एक्चुअली हमारे टॉपिक का करेक्टर होता है। अब दोस्तों, आप लोगों ने करना ये है कि आप लोग गूगल पे जाइए, डिफरेंट टॉपिक सर्च कीजिए और उन टॉपिक्स के हवाले से डिफरेंट रेलेवेंट ऐसे फॉन्ट सर्च कीजिए जिनकी पर्सनालिटी उन टॉपिक्स की पर्सनालिटी से मैच करती हो।